नमस्कार, पीपी नूज लाइन के प्राइम टाइन में आप सब का स्वागत, मैं हुरचनी अनुभव, आए सबसे पहले नज़र डालते हैं आज दिनबर की परमुक्ष सुर्खियों पर जमुकश्मीर में डीडीसी चुनाव के आठवे और आखरी चरण के मद्दान शांतिपून डंग से हुए संपन सरकारी अधिकारियों करमचारियों की देश-विदेश में बिना अनुमती स्टडी लीव पर लगी रोग जमुकश्मीर में करोना संक्रमन को दीब मात 97.85 फीसद मरीज हुए ठीक और करोना के चलते लोगों की लापरवाही एक बार फिर आई सामने रेरियों पर बड़ा गरम कपड़े खरीदने का जमावड़ा अब कमरें विस्तार से जमुकश्मीर में डीडीसी चुनाव के आठमें व आखरी चरण के चुनाव शांति पून डंग से संपन हुआ आठमें चरण में सुंदर्वनी और दरहाल निर्वाचन क्षेत्रों में मद्दान शनिवार को संपन हुए कडाकी के ठंड के बाब जूद भी सभी मद्दाता अपने मद्दान का उचीत परियोग करने के लिए वहाँ पर पहुँचे दरहाल निर्वाचन क्षेत्र में 26,296 मद्दाताओं के लिए 58 मद्दान केंद्र बनाएगे हैं इनमें से 11 केंद्र अती संवेदन शील और 25 केंद्र संवेदन शील चेहनित किये गए हैं वहीं सुन्दरवनी निर्वाचन क्षेत्र में 32,577 मद्दाताओं के लिए 75 केंद्र बनाएगे हैं इनमें से 11 केंदर 30 समवेदंशील है जब की 23 केंदर समवेदंशील है जिले में शनिवार को आकरी चरण डीडीसी चुनाव वे मद्दान पुर्क्रिया संपन होने के बाद अब सबकी नजरी 22 दिसंबर को होने वाली मद्गन्ना पर लग गई है पहली बार डीडीसी चुनाव हुए हैं इसके चलते इसके परिनाम पर सबकी नजरे लगी है हर कोई बेसबरी से परिनाम जानने का इच्छुक है क्योंकि चुनाव राजनिती आधार पर होने से ज़्यादा दिलचस्प रहा इसमें भाग लेने वाला हर कोई राजनिती की पहली सीड़ी इसी चुनाव से चड़ने का सपना देख रहा है मद्गन्ना की तैयारियों को लेकर हालांकि जिला पर शासन गत सबता से जुट किया है लेकिन सभी चरण के मद्दान पर क्रिया पूरी होने के बाद आप पूरा दियान पर शासन का इस कारे पर हो जाएगा आप पूरी तरह से अधिकारी मद्गन्ना की तैयारी में जुट जाएंगे जिला में पंचायतों के चुनाव को छोड़ कर अब तक हुए सभी चुनावों की तरह मद्गन्ना सेंटर जिला मुख्याले पर ही बनाएगे स्ट्रॉंग रूम में होगा जहां पर अलग-लग चुनावक्षेत मद्गन्ना सेंटर बनाएगे हैं दिसंबर के मद्दे में पढ़ रही कडाके की ठन ने कई रिकार तोड़ती हैं जमू में रात और दिन का तापमान चार दश्कों में अपने नियूंतम स्तर पर है शुकरवार को शहर से सटे चठा इलाके में स्तित शेरे कश्मीर यूनिवर्स्टी आफ एग्रिकल्चर साइंसिस एंड टेकनोलोजी के एग्रोमेट डिविजन की वेद शाला में दिन का अधिकतम तापमान 11.8 डिग्री सल्सियस रहा चबकि पिछले 24 गंटे में नियूंतम तापमान 11.8 डिग्री सल्सियस रिकार्ड किया गया सीजन की 18 दिसंबर तक की अवदी में इतनी ठंड पिछले 38 साल में पहली बार पड़ी है हाला कि दिसंबर के आकरी दिनों में पारा कई बार इससे ज़ादा गिल चुका है 30 दिसंबर 2013 को नियूंतम तापमान 6 डिग्री रिकार्ड किया गया था शुकरवार को नियुंतम तापमान में भी रिकार्ट 1.6 डिगरी तापमान का पैमाना दर्स किया गया इससे पूर्व 20 सेसंबर 2010 में 1.2 डिगरी तापमान रिकार्ड हुआ था 18 दिसंबर तक की अबदी में इससे पूर्व कभी भी नियुन्तम तापमान में 1.6 डिग्री का स्तर नहीं चुआ है। जमु कश्मीर सरकार ने सरकारी अधिकारियों करमचारियों की देश विदेश में स्टडी लीव पर जाने के नियुमों पर कड़े निर्देश जारी की है। शामिल किये ने प्राफधान के तहट अब स्टडी लीव लेने के लिए करमचारियों को ये बताना होगा कि ये स्टेडी लीव या ट्रेनिंग जन हित में है या नहीं। जमु कश्मीर ने करोना संक्रमन को माद देने के लिए काफी हद तक सफलता हासिल कर ली है। परदेश में अब तक करोना संक्रमित मरीजों में से 95 फीसद मरीज स्ट हो चुके हैं। मातर 5 फीसद मरीज ही ऐसे हैं जो कि अस्पतालों या फिर गरों में अपना इलाज करवा रहे हैं। अगर इसी तरह का सिलसिला आने वाले दिनों में भी जारी रहता है तो स्वस्थ होने वाले मरीजों की दर और बढ़ जाएगी। वही जम्मु जिले में स्रीनगर के बाद सबसे अधिक लोग संक्रमित हुए हैं। उनमें से 94 फीसद मरीज ठीक हो चुके हैं। स्वास्ते विबाग के अधिकारियों के अनुसार अब अस्पतालों में इलाज के लिए वही मरीज आते हैं जिनकी हालत गंबीर होती है। जिनका आक्सीजन स्तर कम होता है। अन्य मरीजों का इलाज गरो में ही हो रहा है। एक तरफ करोना से बचने के लिए दो गज की दूरियों और बिना सैनिटाइस किये किसी चीज को ना चुने वारे सरकार लोगों को जाकरू कर रही है लेकिन दूसरी तरफ लोग सब कुछ जान कर भी अंचान बन रही है ये लापरवाही आजकल शहर भर के हरचोग चोराहे पर नजर आ रही है जहां विदेशों से आ रहे ही पुराने गरम कपड़ों की खरीदारी के लिए लोगों का जवावड़ा लगा रहता है दरसर रेडियों पर विखने वाले इन कपड़ों को एक के बाद एक लोग पहन कर देखते हैं एक कपड़े को कई लोग पहन कर देखते हैं पसंद ना आने पर वे इन्हें उतार कर वापिस रखतेते हैं और उसके बाद कोई दूसरा उसे पहन कर देखने लगता है ऐसा कपड़े के साथ तब तक होता रहता है जब तक उसका कोई खरीदान नहीं मिल जाता उसे तब तक पहने वालों में कोई संक्रमित है या नहीं इसकी तो कोई गरंटी ही नहीं है आवक तो चला एक ब्रेक का मिलते हैं ब्रेक के बाद ब्रेक के बाद बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ शिवसेना हिंदोस्तान द्वारा आरेसपुरा के सीमावर्ती गाउं सेही कला में बैठका आयोजन क्या गया जिसमें सीमावर्ती लोगों के समक्ष आरही समस्यां को उन्होंने उजागर किया बैठके दोरान पार्टी के रास्टी उपरदान पंडित राजेश केसरी तथा पार्टी की राज अध्य गनेश चोधरी विशिश तोर पर उपस्ते थे बैठके दोरान शिवसेना हिंदोस्तान द्वारा गाउं की महिला इकाई का गठन के आगया जिसमें सुदेश कुमारी को परदान, वीना देवी को उपरदान, गीता देवी को महासचीव आशा रानी को उपरदान तथा निशा कुमारी को चेर्मेन पद की जिमेवारी सोंपी गए इस मोके वर बैठर को संबोधित करते हुए पार्टी के रास्टी उपरदान पंडित राजीश केसरी ने कहा कि सीमावर्ती क्षेतर में रहने वाले लोगों के साथ सरकार द्वारा बड़े-बड़े वादे किये जाते हैं की मांगों को पूरा नहीं कर देती इसके साथ ही सीमावर्ती गाउं में रहने वाले लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पांच-पांच मरले के प्लॉट दिये जाने चाहिए पार्टी के राजी अदेक्ष गनेश चौधरी ने कहा कि उनकी पार्टी पिछले लंबे समय से सीमावर्ती गाउं में रहने वाले लोगों की हकों के लिए लड़ाई लड़ती आ रही है उनने कहा कि आज महिला एकाई का गठन किया गया है जिसका मकसद होगा क्षेतर में रहने वाले लोगों की समस्यों को सुना जाए और उनका समाधान किया जाए जडिवर्त इसमस्यां चायो राशनकाड या चायो पेंशन इलिया चायो कर आए जड़ियं गराए ग्राए लेते करना गरां लगदे नंप्रीए सिमस्यां आइं जनता इसमस्यां ए जुडियाल करना क्योंकि सिर्व दान हिंदोस्थान पूरा जूंटे करना पिछा बैठ सब्सक्राइब करके कि एक बड़ा बड़ा स्पिटल देता जाना चाहिए क्योंकि जिल्लाव कोई आपने गोला बाली चल दिया जाए सब्सक्राइब करें गोला बाली चल दिया जाएब बाटर दिया जनता है कदें कोई जगाज यहां प्रदान मेंत्री मोधी जीन है अजास उन्हें भी पील करके कि बाटर दे लोके वासते हैं एक जूद वासते हैं कि पठीकिती चाहिए एस पी और एक भी सव्दी था पर फि सिक प्रोग्रेसी फ्रेंट द्वारा आज इक प्रेस बीट का आयोचिन किया गया जिसमें उन्होंने माननी परदानमंत्री द्वारा किये गे कारियों की सराहना की साथ ही उन्होंने परदेश सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि सिक समुदाए के लोगों को नोकरियों को लेकर उनके साथ नाइंसाफी की जा रही है उन्हें पूरी तरह से नजर अंदास किया जा रहा है इसके लिए उन्होंने माननी है परदानमंत्री से गौहार लगाए कि खुद इस मामले में हस्तक शेप कर सिख समुदाय को इनसाफ दिलाया जाए क्यों क्या जो सिक्द्ध हमारे किश्मीर में ठहरे जन्हों ने हिंदुस्तान का अजंडा बुलंद किया देश की अखनदा के लिए काम किया उनको इस चीज़ सी डीबार क्यों किया गया अगर कैटागिरी है माइगर्न तो नहां माइगर्नेंज़ दोनों सिक्क आते हैं माइ कंटर्डिक्ट करती है इससे पहले भी एसरोफ चार्टो बारा को अमेंड करके जहां किस्मेरी माइगरंस दिखा था वहां उसमें आपने इस पर वो भी नहीं लिया गया तो इसलिए मैं समझता हूँ यह वो चीज़े हैं जो यह कहा कि जेंड के के सिकों के लिए हमने खास ट कि आपने खास टाइम नहीं दिया जा रहा है लेकिन हमारे साथ जो डिसक्रिक्राइशन है अकर रियास्ति स्रकार भी नहीं सुनेंगी तो पुदार्ण मंतर जी मैं आप क्या दुखास करता हूँ यह जो बेंस आफिया है इनको रोकिए और अगले साथ जो किताब आप पैंथर्स पार्टी की प्रेदेश आदेक्ष राजीश पडगोत्राद्वारा प्रेस मीट का आयोचन किया गया इसमें उन्होंने भारती जंता पार्टी के ऐसे बहुत से नेताओं के नाम लिए जो रोशनी घोटाले एक्ट में शामिल हैं इन्होंने बारती जंता पार्टी वालोंने सरकारी जमीनों को लूटा हैं सरकारी खिजानों को लूटा है और सबसे बड़ा गैंड कोई जमुक्ष मीर में है लुटे लोगा वो है बारती जंता पार्टी वालों का हम एक्टी प्रिशाशन से जमां करना चाहते हैं कि इनके एकलाब F.I.R. लाज करके इनको फोरी तोर पे गिफ्तार किया जाए और जेपी नड़ा साथ आप इनके इकलाब कारवाई करें और इलेक्शन कमिशन आप इंडिया से हम अपीर करना चाहते हैं कि इनको आने वाली असेंबली की इलेक्शन में इनको जो है वो प्रमिशन ना जी जाए लेक्शन लड़ने की क्योंकि सबसे ज्यादा क्रेक्ट अगर कोई अगर कोई लीडर है तो वो बार्ती जन्ता पार्टी वाले हैं जिस तरीके से जन्ता पार्टी के लिए अलाग करनों जमुचमीर में बिनाया हुआ था आज पैंतुस पार्टी जो है वहां वहा और आज पार्टी जन्ता पार्टी के नामों को सामने लाकर फैंतुस पार्टी आने और हाई कोर का तन्यावाब करती है पीपी न्यूस लाइन के प्राइम चायंग के आज के इस अंक में बस इतना ही मुची और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजासत और आप देखते रही पीपी न्यूस लाइन नमस्कार जैम आप्टीशन्स नई बस्ती जैम आप्टीशन्स अंफला जैम आप्टीशन्स त्रीकुटानगर